इंजिनियरिंग करना हर किसी छात्र का सपना होता है लेकिन इंजिनियरिंग की पढ़ाई पूरी होने के बाद अच्छी नौकरी लेना एक बड़ी चुनोती होती है कई छात्र नौकरी के लिए दरदर भटकते हैं, मिहनत करते हैं, तो कई छात्र गलत रह अक्तियार कर लेते हैं ऐसा ही एक मामले का खुलासा राची फूलिस ने किया है उर्मानझी थाना में अशोक कुम अरमिस्ता ने एक मामला दर्च कराया था कि पटना से राची के दिवड़ी मंदिर जाने के लिए स्कौर्पियो बुख की गई थी पटना से चार यूवक एसकॉव्पियो में बैठ कर तीली मंदिर पहुँचे और पूझा अर्चना किया पूझा अर्चना के बाद उर्मानजी इस्तित होटल में सभी ने बैठ कर खाना खाया और इतना खाना खाने के दोरान युवाकों ने ड्राइबर के खाने में नशिला पदार्थ मिला दिया जिसने वह बिहोश हो गया बिहोश होने के बाद उसकी चमचमाती हुई नई स्कॉर्पियों लेकर फरार हो गए इस मामले का खुलासा करते हुए ग्रामीन SP नुषा दालम ने बताया कि गिरफतार मुकेश कुमार प्रेज खुमार और क्या इसनि किस तरह से गाड़ी को लूटा था उन्होंने बताया कि मुकेश कुमार B-Tech का च्टूडेंट था और पढ़ाई पूरी होने के बाद नौकरी की तलास कर रहा था मन्चाही नौकरी उसे नहीं मिल पा रही थी कहीं नौकरी लगे तो सेलरी कब इस कारण से वह काफी परिसान था और आखिरकार गलत रह पर चला गया वह चोर गिरो का सरगना बन बैठा अभी भी छोटी वानों की चोरी करने या ठग के ले जाने का एक ग्रोह जो अंतर राजिये ग्रोह है अभी भी शक्रिये है और कहीं कहीं यदा कदा हम लोगे राची जिला से ग्रामी चित्र हो या शारी चित्र हो वहां से गारिया ये लोग लेके जाने में सफल हो जाते हैं को लोग भाया किया था पटना से और यह कहते हुए कि भगवान का दर्शन करने के लिए हमको जार्खन जाना है देवरी मंदिर का दर्शन करना है जहां धोने जी अक्सर यदा-कदा पुजा करते रहते हैं उसी मां का कैंपस में जाके दर्शन करेंगे मत्ठ टेके इसी भावना में आकर इस कांट के वादी जो है से कशोख कुमार मिसाज यह है उनकी स्कॉर्पियो गारी थि उन्हों ने भारा में दे दिया चार लरके वहां से निकले और आकड पहले मंदिर गया मंदिर के बाद वहां फुजा खाने खाने के करम में ही best candle श्लिपिंग पील्स डाल दिया गया जाया has a raca के डीज के रूप में हो जैसरे पीा है उसके दीन दाने लगई गारी में लोग बैठा गए तो उसको भी ठा लिए लेकिन गारी को यूरव चांड बंगाल लोग निकालना चांडिल में बेहोशी के आलम में ही ड्राइवर को वहां से किनारे पतिक विस्राम ग्रीव में जो होता है वहीं पर छोलाग छोड़ दिया लोग और फिर यह लोग बंगालने के चला गया कि इसकान के वादी जब हम लोग इंटीमेट कि एक एसायसा मेरे साथ घटना हो गया है ड्रेवर से बात हुई थी उसने आंति में यह बताया था और माजी के किसी होटल में उन्हों उसने खाना खाया तब फिर आम लोग धूनना शुरू कि यह ढूनने के बाद जब तक के ड् किसी में सामिल है यह लोगों को वहां से ड्रेवर को लाया गया फिर फैया हमनों किया और तब जब इनने लाइसिस किए टेकसल के माध्यम से और कुछ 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 और भी मिला था पतना से उसके माध्यम से तो पता यह चला कि मुकेश कुमार सिंग्स तीन लोग पकरे गए इसमें मुकेश कुमार सिंग की ग्रफतारी हुए जो जब शेत्फुर के रहने वाले है प्रेम कुमार यह बिहार के पश्चिम बंगाल के रहने वाले हैं मतवस्ट बंगाल हावरा के रहने वाले हैं और आसिस कुमार उर्फ गूलू यह से पुरा बिहार के रहने वाले हैं इनकोय निशने नहीं के पर यह गारी हमनों बंगाल में हारuitive से बरामद ही जिसमें प्रेम कुमारे के यहां से यह गारी मिली है और प्लेन यही था कि हमनों को गारी किसी तरह से चुरा लेना है ठग लेना है या जैसे भी आधिल कर ले ना और इसको उने परने दाम में बेज देए चुकि ये विरकुल ही नहीं गारी थी स्कॉर्पियो और हाई मॉडल था इसलिए मार्केट में दाम भी इसका ज्यादा था लेकिन दाम उत्रा मिल नहीं पा रहा था तो गारी वेट एंड वाच में था कि अब पेपर स्लो भी तैयार कर रहा था बंगाल में जैसे हैं कुलू जब मिला तो सारे तीन लोग भी पकड़ा गए हैं बाके दू लोग इसमें और हैं इनलों का जब जादी अपराती की इतिहास हम लोग खंखाल रहे हैं तो कुरकुंडा दिवरिया था दिवरिया जिला में जगह ठाना है उसमें अंतर राजी रैकेट है जो फोर वीलर को बिल्कुल नहीं गारियों को धोका दे के अशातिर लोग हैं इसमें एक इंजिनियर भी अपने आपको मुकेश कुमार सिंग इंजिनियर भी है यहां पर यह खुद अपना अहां अलग-अलग अलग सोच से क्राइम करता है और इस उन्हें गाड़ी की अच्छी कीमत नहीं मिल रही थी यही कारण है कि करीब 10 दिन से कोलकता में भटक रहे थे पुलिस को गाड़ी को कोलकता ले जाने की सूचना मिली इसके बाद राची पुलिस कोलकता पहुची तो कोलकता में राची पुलिस के पसीने छूड़ गए क्य ऐसा मामला सामने आए कि हर कुछ सोत रहा है इस पढ़ने लिखने की फिर क्या जरुरती जब फ्योर गिरोह का ही सरगना बनना था कई सवाल लोग उठा रहे हैं हलाकि पुलिस ने तीनों को जेल भेज दिया है और गाड़ी भी बरामत कर लिए ब्यूरो रिपोर्ट लाची